हेलो दोस्तों, स्वागत है आज आपका हमारे फुल व्लॉग के अंदर। भीड़ भाड़ वाली ज़िंदगी से परेशान होकर हम जा रहे हैं सुकून की तलाश में। कोटा को कर दिया है बाय और हम निकल पड़े हैं सांवरिया सेठ के दर्शन के लिए। नाइट का टाइम सबसे अच्छा होता है ड्राइविंग करने के लिए, इसीलिए हमने नाइट का टूर स्टार्ट कर दिया। रास्ते में भूख लगने पर हम रुके एक ढाबे पर, जहाँ पर हमने ढाबा स्टाइल सेव भाजी और अपना खाना पीने का आइटम मंगवाया और थोड़े स्नैक्स वगैरह पैक करके रख लिए ताकि नाइट में काम आए। पानी की बोतल वगैरह फिल करके अंदर रख लिया आराम से और अच्छे से गाने सुनते हुए, भजन सुनते हुए हम सांवरिया सेठ के लिए वापस से रवाना हुए। कहते हैं सेठों का सेठ सांवरिया सेठ। नाइट के डेढ़ दो बजे समथिंग हम सांवरिया सेठ के स्टेशन पर पहुँचे। वहाँ पर भी थोड़ा बहुत हमने चाय नाश्ता किया ताकि हम सबकी थकान और नींद उड़ जाए। उसके बाद में सांवरिया सेठ की पार्किंग के लिए हम चल दिए। देखो पार्किंग में काफ़ी सारी गाड़ियाँ लगी हुई है क्योंकि यहाँ पर आज फूल डोल का मेला और पुष्प वर्षा हुई थी। यहाँ पर लकी ड्रॉ के लिए इनाम भी रखा गया था। तो काफ़ी सारे लोग पार्टिसिपेट करने के लिए यहाँ सांवरिया सेठ आए हुए थे। यहाँ गुलाब की वर्षा और होली भी मनाई जाती है। फिर पार्किंग में गाड़ी लगा के हम लोग अपने होटल की तलाश में निकल गए। देखिए कितना सुंदर सजा हुआ है मंडपिया। ढूँढने के बाद एक अच्छा रूम मिला हमें और सब लोग रूम के अंदर एंटर हो चुके ताकि सब लोग रिलैक्स हो लें और अपनी अपनी नींद को पूरी कर लें। रिलैक्स होने के बाद सब लोग नहाने धोने में लग गए और और मॉर्निंग के सुबह छह बजे समथिंग हम वापस भगवान के दर्शन के लिए रवाना हो लिए। मॉर्निंग में दर्शन करने शुभ माना जाता है और कहा जाता है कि भीड़ भी कम मिलती है तो इस इस वहम के अंदर हम भी निकल लिए। सुबह का मौसम काफ़ी सुहाना लग रहा था और यहाँ पर काफ़ी सर्दी भी लग रही थी। धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए हमने तिलक वगैरह लगवा लिए और पूजा वगैरह तो हमने ली नहीं क्योंकि वहाँ पर अंदर अलाउ नहीं करते। डेढ़ से दो घंटे लाइन में लगने के बाद में हम मंदिर के अंदर रवाना हुए। देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे दर्शनों के लिए दर्शनार्थी खड़े हुए हैं। जय सांवरिया सेठ की जय बोलते हुए हम अंदर एंटर हुए और धीरे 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 करते हुए सारे मंदिर का दर्शन करते हुए सबको प्रणाम करते हुए हम आगे सांवरिया सेठ के दर्शन के लिए बढ़े। देखिए मंदिर काफ़ी सुंदर है और इसका कंस्ट्रक्शन का काम हमेशा पूरे बारह महीने चलता रहता है। अंदर फिर हमने शिव पार्वती के भी दर्शन किए और उसके बाद में हम मंदिर से बाहर निकलने लगे। मंदिर से बाहर निकलते हुए फिर हमने किए थोड़ा सा डांस वगैरह, क्योंकि वहाँ पर ढोल बज रहे थे तो लोगों के अंदर का भूत जाग गया। उसके बाद हमने बाहर निकल के थोड़ा नाश्ता किया और वहाँ पे मेला लगा हुआ था तीन दिनों का तो हमने मेले का व्यू भी लिया। मेले में से बच्चों के लिए कड़े वगैरह परचेज किए और मेले को देख के हम वापस होटल पे आ गए। उसके बाद पार्किंग में जाके कार ली और वापस से निकल लिए हम सांवरिया सेठ को बाय बाय बोल के। अगर आप भी सांवरिया सेठ के भक्त हैं तो कमेंट में जय सांवरिया सेठ लिखिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.